अपने व्यक्तित्व विकास हेतु हम जितनी भी कलाई सीख सकते हैं उनमें सर्वाधिक मनोरम है सुखी रहने की कलाव सुखी रहने के लिए हमें अपने विचारों को अपने भावों को इस प्रकार से उप्योग में लाना है कि सदा आत्म सुख आत्म त्रिप्ति आत्म विकास के मार्ग पर आगे बढ़ते चले जाएं अपने अंदर परिवर्तन लाने के लिए सोचने की कला को सीखने के लिए एवं जीने की कला में संशोधन लाने हेतर हम लोग 21 टेखनीक सीखेंगे